तो वो कौन सी टेकनोलोजी है जो Netflix, Adidas, TikTok सब को यूज़ कर रहे हैं और अगर आप एक React developer हो तो आपको सीखना आपको आना बहुत ज़रूरी है। आज हम बात करेंगे next.js की, next.js react का next step है, अगर आप React developer बन गए हो आपको job मिल गया है तो आपको next.js सीख लेना चाहिए क्योंकि आज के समय में इसका adoption बहुत तेई से चल रहा है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं था, एक बार समझते हैं कि आगर ऐसा क्या हुआ कि आज के समय में हर React developer को next.js सीखनी की जूरत पड़ गए, मैं समझाता हूँ, आपको देरी-देरी समझेंगे, एक बहुत पुराएं समय की बात है जिब React था ही नहीं, ठीक है, React नहीं था, तो लोग SPAs यानि कि single page application जैसा कि आज आज आप देखते हो, अगर आप flip card की एक app देखो, उस पर आप अपडेट हो जाता है, अब कि आप, पहले के जो apps होते थे, उसमें अगर कुछ भी करना होता था, एक action ले था तो पहले पूरा page ऐसे white हो जाता था, और उसके बाद नई चीज़ आती थी, फिर आया single page application, बहुत सारे framework के पहले, जिन्होंने single page application बनाने की शुरुआत की, पर जब react आया, उसने बहुत सारे problems solve की, इसके बारे में हम एक बार और बात करेंगे, कि react ने क्या problems solve की, उसके पहले क्या हुआ था, लेकिन react अपने साथ बहुत सारे problems लेकर भी आया, एक जो बहुत बड़ी समझ जा थी react के साथ, कि react क्लाइन साइट सब कुछ करता था, अब ब क्लाइन साइट क्या होता है, क्लाइन साइट बड़ी सिंपल चीज है, कि जो जावा स्क्रिप्ट है वो सर्वर से यहां fake दिया जाता है, यह मैंने अपने मर्न स्टैक के वीडियो में समझाया है, उसको यहां पर मैं लगा दूँगा, तुम देख लेना, तो सर्वर क्या कर इसके फाये भी है और नुकसान-वी, इसका फायदा है कि आप सब कुछ जावा स्क्रिप्ट में लिखते हो, आप सब कुछ मिनिफाई कर सकते हो किश कर राते हो, इसके नुए को चैनिक्ना क्या है, इसका नुकसान यह कि अब जो पEंज बन रहा है ना, जो ब्राउजर पे एप्लिकेशन का मतलब कि ऐसे नोशन है, Google Sheets है, Gmail है, यह जो एप्स होते हैं इनमें अगर लोड टाइम थोड़ा ज्यादा भी हो, आपको शायद याद होगा कि पहले Gmail ऐसे लोड हुआ करता था, शायद आप लोगे जनेरेशन में नहीं है, हमारे जनेरेशन में तो यॉर मेल एप्लिकेशन हम एप्लिकेशन तक ही क्यों सीमित रखे, एक e-commerce आप जैसे कि Flipkart, वो भी तो एक single page आप्लिकेशन ही है, वो भी तो एक आप है, हम उसके इंटरफेस को भी बेटर क्यों ना करे, बुक माई शो, हम उसके इंटरफेस को भी बेटर क्यों ना करे, कोई banking आप लिजे, हम उसके इंटरफेस को भी बेटर क्यों ना करे, तो हम एप की जो सीमा रेखा है, एप की जो लाइन है, उसको हम थोड़ी और दूर ले जाते हैं, और जो भी consumer कर रहा है, उन चीजों को भी हम एप की तरह ही ट्रीट करते हैं, इतना ही नहीं, उसके बाद मीडिया क अप की तरह ही तो क्या होना शुरू हुआ कि हर कुछ अब एप बन रहा है, क्या हुआ है, वेब डेवलोप्मेंट की जो यह साइकल चल रही है, जो टाइम लाइन चल रही है, इस टाइम लाइन में रियाक्ट आया है, 2014-15 के आसपास, और 3-4 साल, 5 साल होते हो, तो क्या हो हो रहा है कि हर कोई हर जगा रहा है, क्यों लगा रहा है, क्योंकि react में component होते हैं, और component को reuse करना बहुत आसान होता है, और जो developer experience होता है, वो बड़ा अच्छा है, कि developer को कम काम करना बटा है, एक जगा एक चीज़ लिखे, उसको दूसरी जगा लगा दिया, तीसरी जगा अब website में भतेरे interactions है, तो अब सब कुछ सब को react में लिखना चाहरा है, बट इसकी अपनी समस्या हुई, क्या समस्या हुई, इसकी समस्या ये हुई, जब हम website सोचते हैं, तो हम क्या सोचते हैं, कि उसमें static data होगा, तो एक bot या crawler जाएगा, और उसमें से सब कुछ निकाल के ले आएगा, और Google को बता देगा, इसी चीज़ को SEO कहते हैं, है न, तो SEO जो है, वो आप नहीं कर पा रहे हो, क्यों नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि जो JavaScript का app बना है, वो तो पुरा JavaScript में है, अब bot और crawl claim तो करता है, कि वो समझ पाएगा, लेकिन SEO ranking बहुत खराब हो जाती है, अ उसका JavaScript का engine चलेगा, उसके बाद HTML निकलेगा, उसके बाद page बनेगा, तो जब आप पे थे, तब ठीक था, आप वेट कर रहे थे, कोई दिक्कत नहीं था, लेकिन जब आप एक e-commerce site पे हो, एक book my show site पे हो, एक news site पे हो, जहां पर भी आपको कुछ बेचना है, वहां तो आप आपको जल्दी से page दिखाना है, तो लोग बहुत टाइम आगरा चलो चलते हैं, और यह सच बात है, यह सच बात है, Google का यह research है कि काफी जादा प्रतिशत लोग, अगर तीन सेकेंड के अंदर site नहीं खुलती है, तो site से चले जाते है, तो आपको site fast चाहिए, और अगर आप सारे लोग use करने लगे, next.js क्या करता है, next.js इन दोने problems को solve करता है, पहरी problem हमने क्या कही थी, SEO की, SEO की problem कैसे solve करता है, कि next.js के पास javascript तो ही, अब जो javascript client पर चल सकता है, वो server पर क्यों नहीं चल सकता, बिलकुल चल सकता है, आखिर उसे क्या चाहिए, एक javascript engine चाहिए, उसे तो यहीं मांगता है, देखो, इसमें बहुत सारे मैंने ऐसे terms बोले, जो शायद तुम्हें समझ में नहीं आये हो, क्योंकि मैंने उन पर अभी videos नहीं बनाये, तो अगर तुम्हें ऐसे terms से videos चाहिए, जैसे SSR versus SSG, या react server components क्या होता है, तो इन तरह के terms को comments में ज़रू में एक tech conference attend की थी, उसमें Flipkart के engineers आये तो वो बता रहे थे कि उन्होंने बहुत बड़ा setup किया है, यह चीज़ करने के लिए, क्योंकि Flipkart बहुत पहले react में ही लिखा गया था, उन्होंने पूरे पूरे app को react में लिखा था, और react में जब उन्होंने अप लिखा था, तो समस चरलो, इस पेज़ के ऊपर, और यही नहीं, जो एक चीज़ और करते थे कि HTML को पहले बेज़ते थे, उसके बाद उसको उसमें JavaScript डालते थे, तो ऐसे चीज़ें लोग कर रहे थे, ऐसा नहीं है कि, नेक्स जैस ने कुछ ऐसा बहुत ही मैज़दार चीज कर दिया, पर नेक् अब करते हैं, जैसे कि Notion के लिए जब आप प्राइबेटली यूज़ कर रहे हो, तो इंपोरेंट हैं, लेकि Notion पब्लिक पिज़ें के लिए इंपोर्टन है, ** जीमेल के लिए, जब हम लोग आउटलुक पर थे, मैं Outlook पर काम कर रहा था, मैं टीम्स में काम कर रहा था, व तो हर जगा ज़रूरी नहीं है, इसलिए हर को यूज नहीं कर रहा है, पर अगर तुम्हारा एप ऐसा है आज के टाइम पर जिसमें तुम्हें एस यो चाहिए, जिसमें तुम्हें लोट टाइम कम चाहिए, यानि कि तुम उस एप से कुछ बेच रहे हो, बुक माई शो एक ए तो अगर आपको ऐसा चाहिए, तब आपके लिए Next.js बहुत important हो जाता है, और अगर आपको user-friendly-ness चाहिए, तो react भी important है, तब तो Next.js तो काफी important हो गया आपके लिए, और Next.js के साथ एक चीज और अच्छी होगी पता क्या, कि उसने परफॉर्मेंस को और बेटर कर दिया, सिर्फ load time नहीं किया, इसके साथ साथ उसने क्या क्या, automatic code splitting कर दी, यह क्या होता आप बोलोगे, कुछ खास बात नहीं है, देखो, जब आप Flipkart के home page पे जाते हो, तो आपको Flipkart का about us page लाने की कोई ज़रूत नहीं है, तो वो नहीं लाओ, पर पहले के apps में, बहुत पहले के करने की ज़रूत नहीं होती है, क्योंकि next case खुद बखुद इन चीजों का ध्यान रख लेता है, एक और बड़ी चीज होती है, जो मैं आपको बदाना चाहता हूं, कि जब आप कोई बड़े app पे काम करते हो, तो code बहुत बढ़ जाता है, बहुत बढ़ बढ़ा होता है, द चेंज जैसे तुरंट हो जाता है, ये भी next.js आपको automatically दे देता है, तो आपका जो developer experience react से अच्छा हुआ था, पर उसके साथ जो कुछ बुराईया आ गई थी, वो developer experience भी next.js बेटर कर देता है, तो तीनों front पे, ना सिर्फ SEO and load time, बलकि developer experience और performance के front पे भी next.js काफी अच्छा करता है, लेकिन next.js अपनी controversies से छूटा नहीं है, next.js के साथ बहुत controversies होती है, और आज के समय में तो इस पर ये भी इलजाम लग रहा है, रियाक के जो server components है, वो next.js पे चलेंगे, और next.js open source तो है, पर वो वरसल को बहुत favor करता है, तो एक तरह से next.js open source होने के काफी सारा पैसा कमा कर दे रहा है, देखो इसमें कुछ गलत नहीं है, किसी भी चीज़ में कुछ गलत नहीं होता, लेकिन इन चीज़ों के around controversies बहुत जादा है, कि open source कहके भी ये लोग एक दूसरे को favor करते हैं, companies पैसा कमाती हैं, बड़े बड़े अच्छे अच्छे developers, next. next.js की जो company वरसल, वो hire कर रही है, तो क्या जो ये open source का openness है, ये क्या कम हो रहा है क्या, ऐसे भी कई सवाल next.js पर उठते आ रहे हैं, ये भी हो गया है, कि आए तो हमें सिर्फ javascript सीखना था, फिर आपने कहा आप react भी सीखो, अब entry-level developer से कभी-कभी कही-कही next.js भी पूछ उसकी भी जानकारी चाहिए, और next.js की API है वो भी इतना असान नहीं, उसे भी आपको समझना पड़ता है कि इसमें कैसे चीज़ को लिखे, कैसे code लिखे, इसके साथ अगर मुझे अलग libraries integrate करनी है, तो मैं कैसे integrate करूँ, अगर मुझे को state management library चाहिए, कोई मुझे CSS की library चाहि पर है, उसके लिए अब और भी सारे design choices, और भी knowledge चाहिए उसको, तो लोग कहते हैं, यह अब बहुत tough होता जा रहा है, JavaScript का यह, बट क्या कर सकते हैं, अगर तुम्हें आता है, तो इसके पैसे मिलेंगे, मेरा ऐसा मानना है, अगर मेरी मानो, तो तुम्हें अभी next.js सीखने है, और तुम्हें बहुत कुछ सीखने को मिलता है, तो subscribe करना मत बोलना, क्योंकि मैं ऐसे बहुत सारे लेकर आ रहा हूँ, like तो करते ही जाना, और comment जो मैंने कहा था, जो भी term समझ में नहीं आया, comment कर देना, एक और वीडियो बनाएंगे उसके उपर.